जोहार साथियों, झारखंड से एक बहुत बड़ी राजनीतिक खबर आ रही है कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन जी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। वर्तमान में जेएमएम की सरकार में वे मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और साथ ही साथ अभी वर्तमान में मंत्री पद पर बने हुए हैं। जब हेमंत सोरेन जी जेल चले गए थे गिरफ्तार होके, ईडी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था, उस समय चंपई सोरेन जी को ही मुख्यमंत्री की जो पद है वो दी गई थी और हेमंत सोरेन के जेल से निकलने तक मुख्यमंत्री के पद पर बने रहे थे। हालांकि जब उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटाया गया था तब वे थोड़े से नाराज़ चल रहे थे जेएमएम से, और जब मुख्यमंत्री जी शपथ लिए, मतलब हेमंत सोरेन जी, तब भी कुछ नाराज़गी उनके बीच चल रही थी। इसी को देखते हुए अभी हाल ही में विभिन्न विभिन्न मीडिया खबरों में उनके बीजेपी में शामिल होने की बात सामने आई थी और फाइनली ये अब अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि चंपई सोरेन जी अब बीजेपी में शामिल होने के लिए दिल्ली निकल चुके हैं और इसके साथ ही साथ वे जल्द ही अब बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। साथ ही साथ उनके कुछ मंत्री भी जो है संपर्क में है, ऐसा कहा जा रहा है, और ऐसा अगर ऐसा हुआ तो झारखंड में एक बड़ा राजनीतिक भूचाल जो है वो आ सकता है। चंपई सोरेन जो है कोल्हान के एक बड़े नेता के रूप में जाने जाते हैं, कोल्हान टाइगर के नाम से प्रसिद्ध हैं और एक बड़े आदिवासी नेता के रूप में प्रसिद्ध तो पहले से है ही। तो ये महत्वपूर्ण होगा देखना कि आगे आने वाले समय में वे किस ओर जो है पार्टी को ले जाते हैं या फिर जेएमएम टूटती है, बीजेपी का क्या होता है, बीजेपी में शामिल हो जाने के बाद बीजेपी की क्या अपॉर्चुनिटीज़ आने वाले चुनाव में बनेगी, ये सारी चीज़ें आगे आने वाले समय में देखने के लिए बड़ी महत्वपूर्ण होगी। और झारखंड फिर से राजनीतिक चर्चा में आ चुका है और यहाँ पे जब झारखंड बना था उसी समय से इस तरह के चर्चा जो है आते रहते हैं। तीन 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 बार राष्ट्रपति द्वारा जो है यहाँ शासन लगाया गया है, राष्ट्रपति शासन लगाया गया है और तरह तरह के राजनीतिक हलचल होते रहती है। एक ही सरकार अभी तक है जो लगातार पाँच वर्षों तक शासन कर पाई है, रघुवर दास जी की सरकार, और अभी तक कोई भी सरकार लगातार पाँच वर्षों तक शासन नहीं कर पाई है। अब ये देखना होगा क्योंकि हेमंत सोरेन अभी वर्तमान समय में झारखंड के मुख्यमंत्री हैं और इनके पास भी बहुत सारी चैलेंजेज हैं। सबसे बड़ी चैलेंज तो युवाओं के रोज़गार से ही जुड़ी हुई है। अभी तक जो है पाँच लाख तो छोड़िए, एक लाख भी रोज़गार नहीं दे पाए हैं। तो काफ़ी दिलचस्प होगा देखना कि अब हेमंत सोरेन क्या करते हैं, क्योंकि अभी ऐसा लग रहा है कि अगर चंपई सोरेन जी कोल्हान से अगर बीजेपी में शामिल हो जाते हैं तो नो डाउट बीजेपी जो है मजबूत हो जाएगी और आने वाले समय में बीजेपी को फ़ायदा होगा। वहीं जेएमएम और जो महागठबंधन की सरकार है वो चाहेगी कि चंपई सोरेन ना जाए बीजेपी में, क्योंकि उनके जाने के बाद हेमंत सोरेन जो है एक ऐसे आदिवासी चेहरे के रूप में अकेले पड़ सकते हैं और वैसा कोई आदिवासी चेहरा बड़ा दिखना ही नहीं देता। लोबिन हेम्ब्रम भी जो है बीजेपी के संपर्क में है, ऐसा माना जा रहा है। तो आगे आने वाले समय में कई बड़ी राजनीतिक घटनाएं जो है झारखंड में हो सकती है और आगे आने वाले समय में जो है कुछ और ही परिस्थिति देखने को मिल सकती है। चंपई सोरेन काफ़ी फेमस हैं कोल्हान के क्षेत्र में। तो आगे चलिए, आने वाली जो समय में जो भी अपडेट होगा इस चैनल के माध्यम से आपको दिया जाएगा और इस तरह के सभी वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।